अस्सलाम वालेकुम welcome back to the channel maths with activities. हमारे सिक्स क्वेश्चंस जो हैं वो count down new count down की हमारी बुक चल रही थी, चैप्टर सेवन चल रहा है क्लास फाइव का। इसके हमारे सिक्स क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए थे। क्वेश्चन नंबर सेवन हम लोग देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन के अंदर कह रहे हैं measure the size of the given triangles. हमें इन sides को मेजर करना है, इनकी लेंथ भी और हमें एंगल्स भी फाइंड आउट करने हैं, ठीक है। तो सबसे पहले तो आ, मैं अगर देख रही हूँ तो ये मुझे equilateraltriangle लग रहा है। equilateraltriangle की सारी sides सारे जो वो होते हैं वो इक्वल होते हैं। देखिए सिक्सटी आ रहा है, ये साइड भी सिक्सटी आएगी और वो भी सिक्सटी आएगी, ठीक है। ये भी सिक्सटी आ गई और इधर से हम चेक कर लेते हैं, देखिए ये भी सिक्सटी हो गई। तो इसकी सारी साइज़ जो हैं वो तो साइज़ सब सिक्सटी हैं, ठीक है। इसके अलावा हमारे पास A B B C C E हमें लेंथ फाइंड आउट करनी है। लेंथ भी हम लोग फाइंड आउट कर लेते हैं, ये मैंने निकाल के रखी हुई है लेंथ, तो आप लोग ये देख लीजिएगा, मेरे पास अभी स्केल मौजूद नहीं है। तो हमारे पास जो है वो two point seven,
पैसे मेरे पास कुछ भी नहीं है तो दे देती।
two point seven, सारी साइड जो है वो हमारे पास टू पॉइंट सेवन ही आएंगी। मैं मेरे उसमें से निकालो अलमारी, अम्मी अलमारी में खोल के इसमें से मुझे पैसे दे दो, ठीक है। उसके बाद हमारा ये टाइप क्या है, टाइप equilateraltriangle है, मैं आप लोग को पहले बता चुकी हूँ। उसके बाद हमारे पास क्वेश्चन नंबर एट, एक ब्लैक वाला पर का वो होगा,
इसमें खा लो।
ब्लैक वाला, ब्लैक वाला
हाँ ये दे दें।
अब ये एक बीस रुपये तक तो खुले इसमें से दे।
अच्छा जी, अब हमारे पास क्वेश्चन नंबर एट है। क्वेश्चन नंबर एट के अंदर हमें इसी तरीके से इसकी रिकॉर्डिंग्स फाइंड आउट करनी है, ठीक है। तो हमारे पास यहाँ पर आ, कौन सा एंगल आ रहा है वो चेक कर लेते हैं। ये हमारे पास आ रहा है सिक्सटी फाइव, ठीक है। हमारे पास आर की साइड से हमने मेजर किया है, ठीक है। ये देखें आर की साइड से, तो ये हमारे पास सिक्सटी फाइव आ रहा है, ठीक है। आर वाला एंगल हमारे पास आ रहा है सिक्सटी फाइव। पी देख लेते हैं, पी क्या आ रहा है, पी भी हमारे पास देखें सिक्सटी फाइव आ रहा है। ये दोनों सेम लाइंस हैं तो इन ये सिक्सटी फाइव आ रही हैं। और ये वाला चेक कर लेते हैं एक, ये हमारे पास देखें फिफ्टी आ रहा है, ठीक है। तो हमारे पास आर पी क्यू ये सिक्सटी फाइव आ रहा है, पी क्यू आर हमारे पास आ रहा है, ये क्यू क्यू हमारे पास आ रहा है फिफ्टी का, और क्यू आर पी ये भी हमारे पास आ रहा है सिक्सटी फाइव। लेंथ मैं निकाल चुकी हूँ, तो लेंथ आप लोग देख लीजिए। हमारे पास पी क्यू और ये दोनों लेंथ बिल्कुल सेम है, three point eight, three point eight, ठीक है। पी क्यू और Q R, P Q Q R three point eight है क्योंकि दोनों सेम लाइंस लग रही हैं, और पी आर जो है वो थ्री सेंटीमीटर है। तो हमारे पास ये ट्राइंगल जिसकी दो sides इक्वल होती हैं और एक साइड अलग होती है, वो ट्राइंगल कौन सा होता है, isosceles triangle, ठीक है। नेक्स्ट पार्ट देख लेते हैं। आ, इसका question number nine, question number nine के अंदर भी हमें इसकी रिकॉर्डिंग्स फाइंड आउट करनी है। ये देखिए, ये आपको सारी लाइंस अलग लग रही होंगी, तो ये हमारा जो है वो scalenetriangle है। और इसके अंदर एक क्वेश्चन और पूछे हैं, what is special about this angle, its all sides are, आप कुछ भी लिख सकते हैं। आ, मैं अगर इधर लिखूंगी तो लिख दूंगी its all sides are different, ठीक है।
अच्छा जी, यहाँ पे जो साइज़ है लेंथ का वो मैं निकाल चुकी हूँ, तो वो देख लीजिए। हमारे पास आ रही है ई डी ई डी हमारे पास आ रही है two point nine D F D F को अगर हम फाइंड आउट करेंगे, यानी कि डी एफ़ इसको अगर हम मेजर करेंगे तो ये आ रही है टू पॉइंट फोर ई एफ़ को आप स्केल से मेजर करेंगे तो ये आ रही है आपके पास three point eight F E D D E D F F E D E हमारे पास जो आ रहा है वो हम देख लेते हैं ई कितना आ रहा है। ये देखिए ई हमारे पास आ रहा है फोर्टी। डी देख लेते हैं डी कितना आ रहा है। डी हमारे पास आ रहा है, ये रहा डी डी हमारे पास नाइन्टी का एंगल बन रहा है। जी ये देखिए डी हमारे पास नाइन्टी का एंगल आ रहा है और हमारे पास एक एंगल आ रहा है एफ़ एफ़ देख लेते हैं ये क्या आ रहा है। एफ़ हमारे पास ये देखिए फिफ्टी आ रहा है, ठीक है। एफ़ हमारा हो गया फिफ्टी। क्वेश्चन नंबर नाइन कंप्लीट हो गया। अब हम लोग आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर टेन पर। इसके अंदर हमें कह रहे हैं measure each triangle size and angle then name triangle family. तीनों sides आपको इक्वल लग रही होंगी, इसकी मुझे भी इक्वल लग रही हैं, तो ये हमारा जो इसका नेम है जिस फैमिली से बिलोंग करता है वो है इक्विलेटरल, equilateraltriangle, ठीक है। बाकी आपने क्या करना है, मेजर करनी है इसकी sides भी और एंगल्स भी। इसी तरीके से आपने अपनी कॉपीज़ में टेबल बनाना है, इसकी sides भी मेजर करनी है और इसके एंगल भी, ठीक है। तो हमारे पास जो है वो इसकी sides क्या आ रही हैं वो आप लोग मेजर कर लेंगे। देखिए आपके पास स्केल होगा ना उसमें से कर लेंगे, मेरे पास स्केल मौजूद नहीं है तो इस वजह से मैं अभी नहीं कर पा रही हूँ और मैंने इसकी निकाली भी, भी नहीं है, ठीक है। तो आप लोग इसको स्केल से मेजर कर लेंगे sides. Angle आपको पता है equilateraltriangle अभी हम पीछे एक निकाल चुके हैं, सिक्सटी आता है तो इसकी सारे एंगल्स जो हैं वो सिक्सटी ही होंगे, ठीक है। ये भी सिक्सटी होगा, ये भी सिक्सटी होगा और ये भी सिक्सटी होगा और लेंथ आप मेजर कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद हमारे पास ये देखें तीनों लाइन्स अलग आ रही हैं। फैमिली जो है वो स्केलिन है, स्केलिन फैमिली है ये। और इसके अलावा जो है हमारे पास इसकी मेजरमेंट आप लोग यू और एस को मेजर करके इधर लिख देंगे फोर पॉइंट टू, यू और टी को मेजर कर लेंगे तो यार ये वन पॉइंट सेवन और एस टी को कर लेंगे तो यार ये फोर सेंटीमीटर, ठीक है। और इसकी आप लोग, हम लोग ये चेक कर लेते हैं तो ये देख लीजिए ये हमारे पास कितना आ गया ट्वेंटी फाइव, एस हमारे पास आ रहा है ट्वेंटी फाइव, यू देख लेते हैं, यू हमारे पास आ रहा है सेवेंटी, ये आ गया you seventy. और अब ये देख लेते हैं टी कितना आ रहा है, टी हमारे पास आ रहा है एटी फाइव, ठीक है, ये रहा एटी और ये रहा एटी फाइव, ठीक है। इस तरीके से जो है वो हमारा हो क्वेश्चन नंबर टेन भी कंप्लीट हो गया। क्वेश्चन नंबर इलेवन देख लेते हैं विदाउट यूजिंग अ प्रोटेक्टर। ये हम लोग ऐसे ही सॉल्व कर लेंगे। सॉल्व किस तरीके से होगी, कि हमारे पास यहाँ पर क्या लिखा है, हमारे पास यहाँ पर लिखा हुआ है, ये देखें हमारे पास एक ट्रायंगल 180 का होता है, ये वाला एंगल हमें पता है, ये राइट एंगल बन रहा है, ये देखिए राइट एंगल। जब यहाँ पे हमारे पास राइट एंगल बन रहा है तो इसका मतलब ये है कि ये 90 का एंगल है। 90 प्लस 45 हम लोग प्लस कर लेंगे तो ये हो जाएगा 90 में हम लोग 45 प्लस कर लेंगे तो ये हमारे पास हो जाएगा nine ten eleven twelve thirteen one thirty five one thirty five one eighty के अंदर से हम लोग वन थर्टी फाइव को माइनस कर देते हैं, ठीक है। तो टेन में से फाइव जाएगा फाइव बचेगा, और सेवन में से थ्री जा रहा है तो फोर, वन में से वन गया कुछ नहीं, तो इसका मतलब है ये वाला जो एंगल हो गया ये हो गया फोर्टी फाइव का, ठीक है। अब हमारे पास यहाँ पे देखें एटी फोर गिवन है और ट्वेंटी टू गिवन है, पहले इन दोनों को प्लस कर लेते हैं, four five six eight nine ten, hundred and six आ गया। वन एट्टी में से हंड्रेड एंड सिक्स को माइनस कर देंगे, टेन में से सिक्स जाएगा फोर बचेगा, सेवन, वन में से वन गया कुछ भी नहीं, तो इसका मतलब है कि ये जो हमारा एंगल है पी ये है सेवेंटी फोर, ठीक है। यहाँ पे हमारे पास सेवेंटी और सिक्सटी थ्री गिवन है, दोनों को प्लस कर लेंगे पहले, three seven eight nine ten eleven twelve thirteen, one thirty three, one eighty में से वन थर्टी थ्री को माइनस कर देंगे, टेन में से थ्री जाएगा हमारे पास सेवन बचेगा, सेवन में से थ्री जाएगा फोर, ये वाला एंगल हमारे पास आ जाएगा वाई फोर्टी सेवन, ठीक है। नेक्स्ट पार्ट देख लेते हैं, थर्टी और sixty, sixty seventy eighty ninety, one eighty में से नाइन्टी माइनस करेंगे तो हमारे पास बचेगा ninety, nine ninety ninety one eighty होता है, ठीक है। ये वाला हमारा नाइन्टी का आ गया। उसके बाद यहाँ पे हमारे पास सेवेंटी और सेवेंटी थ्री है, तो अगर हम इसको प्लस करते हैं तो one forty, one forty three हो जाएगा। वन एट्टी में से वन फोर्टी थ्री को माइनस कर देते हैं, टेन में से थ्री जाएगा हमारे पास सेवन बचेगा, सेवन में से फोर जाएगा थ्री, वन में से वन गया कुछ भी नहीं, तो हमारे पास ये वाला जो एंगल आ गया वो आ गया थर्टी सेवन का, ठीक है। इसके साथ ही हमारी एक्सरसाइज 7c पूरी कंप्लीट हो चुकी है। आई होप आप, आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गई होगी। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।